शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। लॉकडाउन के चलते कई गरीब, बेसहारा और जरूरतमंदों पर भूखे रहने की नौबत आ पड़ी है। ऐसे में आर सन्देश फॉउंडेशन की ओर से जरूरतमंदों को अनाज किट का वितरण किया गया, जिसका जरूरतमंदों ने लाभ उठाया है।
corona वायरस ने पूरे विश्व को अपने चपेट में ले लिया है, जिससे भारत यह देश भी अछूता नहीं है। भारत देश में अब तक के हजारों की तादाद में लोगों की मृत्यु हुई है तो वहीं लाखों की संख्या में पॉजिटिव भी पाए गए हैं। यदि हम शहर की बात करें तो nagpur शहर में एक हजार से भी ज्यादा पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं, जबकि 16 लोगों की मौत भी हो चुकी है। corona वायरस की जनजागृति एवं रोकथाम करने के लिए केंद्र और राज्य सरकार ने पूरे देश के साथ राज्य और शहरों में लॉकडाउन जारी किया था। पिछले तीन महीने से लॉकडाउन जारी होने से कई लोगों में भूखमरी की नौबत आ पड़ी थी। ऐसे में गरीब, बेसहारा और जरूरतमंदों पे खास तौर पर भूखे रहने की नौबत आ पड़ी थी। इस बात को ध्यान में रखते हुए शहर के कई सामाजिक संस्थाएं आगे आई और उन लोगों को अनाज किट का वितरण किया। इसी श्रृंखला में आर सन्देश फॉउंडेशन की ओर से गरीब, बेसहारा और जरूरतमंद लोगों को अनाज किट का वितरण किया गया, जिसका लाभ कई लोगों ने लिया।
अ, यहाँ पे जो किट बांट रहे हैं वो संदेश सिटी की ओर से डोनेट की गई है। यहाँ के जो गरजू लोग हैं उन लोगों के लिए ये किट वाट वाटप हो रही है। संदेश सिटी के ओर से वैसे पचास हजार के ऊपर किट बांटी चुकी है।
हम लोग ने पिछले जब से लॉकडाउन शुरू हुआ है, जब से अभी तक के पचास हज़ार के आसपास की किट का वितरण किया जा चुका है, जिसमें रामटेक, कामठी, मौदा, उमरेड और nagpur के सभी गरीब मध्यम वर्गीय क्षेत्र में, झोपड़पट्टियों में ऑटो वालों को, नाइयों को, ब्राह्मणों को और जो जिनका रोजगार बंद हो चुका है पूरी तरीके से, जिनका खाने की तकलीफ थी, उनको हमने सभी को अपने माध्यम से, आर सन्देश फॉउंडेशन के माध्यम से सभी को भोजन किट उपलब्ध करवाई है।
कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.